नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर। भारत सरकार के गृह निर्माण तथा शहरी विकास मंत्रालय की ओर से महामेट्रो को एक्सीलेन्स इन अर्बन ट्रांसपोर्ट का पुरस्कार प्रदान किया गया। शुक्रवार को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में केंद्रीय मंत्री गृह निर्माण तथा शहरी विकास हरदीप सिंह पुरी के हस्ते महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित को ये पुरस्कार प्रदान किया गया। मल्टी मॉडल इंटीग्रेशन को उत्कृष्ट तरीके से लागू करने के लिए महामेट्रो का चयन किया गया। अर्बन मोबिलिटी इंडिया की ओर से देश के मेट्रो रेल प्रकल्पों में उत्कृष्ट मल्टी मॉडल इंटीग्रेशन अवार्ड के लिए प्रवेशिका मंगाए गए थे। तत्संबंधी जानकारी व प्रस्तुतिकरण लिखित स्वरूप में मांगी गई थी। वर्ष 2024 तक 50 शहरों में मेट्रो सेवा बहाल किए जाने की जानकारी केंद्रीय मंत्री गृह निर्माण तथा शहरी विकास श्री हरदीप सिंह पुरी ने दी। भाषण में उन्होंने कहा कि शहरों की जनसंख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। 2030 तक ये आंकड़ा 60 प्रतिशत तक पहुंच जाएगा। विश्व में ऊर्जा के कुल उपयोग में से 30 प्रतिशत उपयोग केवल शहरी भाग की यातायात व्यवस्था पर होगा। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए शहरी क्षेत्र की यातायात व्यवस्था स्थायी कैसे रखी जाए, इस दृष्टिकोण से कार्य की रूपरेखा बनाई गई है। सांसद ट्रॉफी वन एक्ट प्ले प्रतियोगिता में विभिन्न एकल नाटकों के माध्यम से प्रस्तुत स्वतंत्रता संग्राम की वीर गाथाओं ने दर्शकों का मन मोह लिया। प्रतियोगिता का आयोजन सांसद सांस्कृतिक समिति की ओर से लक्ष्मीनगर स्थित साइंटिफिक सभागृह में किया जा रहा है। शुक्रवार को कुल आठ एकांकी नाटक प्रस्तुत किए गए। इसके माध्यम से भगत सिंह, स्वातंत्र्यवीर सावरकर, उषा मेहता जैसे स्वतंत्रता सेनानियों के योगदान को प्रस्तुत किया गया। उनमें से कुछ में स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी सच्ची कहानियों से परिचित कराया गया। इससे पूर्व वरिष्ठ चित्रकार अजित दिवाड़कर और प्रसिद्ध न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर चंद्रशेखर मेश्राम के हाथों दीप प्रज्वलन हुआ। इसके पश्चात वन एक्ट प्ले शुरू हुआ। इस समय सांसद सांस्कृतिक समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर अनिल सोले, सचिव जयप्रकाश गुप्ता, कोषाध्यक्ष प्रोफेसर राजेश बागड़ी प्रमुख अतिथि थे। शनिवार को प्रतियोगिता का अंतिम दिन है और कुल आठ एकांकी नाटक प्रस्तुत किए जाएंगे। मृत्युंजय अमरूनी सेवा संस्था की ओर से सारंग मास्टर द्वारा लिखित और असीधारा लांजेवार द्वारा निर्देशित नाटक मृत्युंजय प्रस्तुत किया गया। एकल नाटक विनायक सावरकर और मृत्यु के बीच संवाद के माध्यम से सामने आता है, जो काल्पनिक लेकिन यथार्थवादी है। ये उनके जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं को दर्शाता है। दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा 26 अक्टूबर से 1 नवंबर 2021 तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है।
इस दौरान केंद्र में विभिन्न मार्गदर्शक कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। अक्टूबर को केंद्र के निदेशक डॉक्टर दीपक खिरडवार के मार्गदर्शन में सतर्कता जागरूकता सप्ताह का शुभारंभ हुआ। इस दौरान केंद्र के सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने शपथ ग्रहण की। 27 अक्टूबर को सतर्कता जागरूकता सप्ताह में नेशनल इंश्योरेंस पुणे विभाग के retired vigilance manager doctor Shirish Karkare द्वारा सतर्कता इस विषय पर मार्गदर्शन किया गया। डॉक्टर शिरीष करकरे को बीमा विषय और सतर्कता विभाग का व्यापक अनुभव है। विजिलेंस में समृद्ध अनुभव के अलावा सामान्य बीमा जैसे तकनीकी, विपणन, कानूनी और अन्य क्षेत्रों में भी उन्हें व्यापक अनुभव है। ये सभी अनुभव उन्होंने केंद्र के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के साथ साझा किए एवं उपस्थितों के प्रश्नों के भी समाधान पूर्वक उन्होंने उत्तर दिए। 28 अक्टूबर को दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur के उपनिदेशिका गौरी मराठे द्वारा सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों को सतर्कता इस विषय पर मार्गदर्शन दिया गया। साथ ही उन्होंने समूह चर्चा के माध्यम से सभी से संवाद साधा। लोक निर्माण विभाग और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री दत्तात्रेय भरणे ने अपने विदर्भ दौरे के दौरान शुक्रवार को Nagpur में 7 दिसंबर से होने वाले Nagpur के शीतकालीन विधानसभा अधिवेशन की तैयारियों संबंधी समीक्षा की। उन्होंने पूर्व तैयारी के लिए स्थानीय प्रशासन द्वारा की गई तैयारियों पर संतोष व्यक्त किया। कोरोना संक्रमण के साय के Nagpur में 7 दिसंबर से शीतकालीन सत्र प्रस्तावित है। इसको लेकर Nagpur जिला प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी है। इससे पहले 18 अक्टूबर को विधानमंडल के प्रमुख सचिव राजेंद्र भागवत की अध्यक्षता में बैठक हुई थी, जिसमें कोविड के संक्रमण को देखते हुए अधिवेशन के लिए विशेष एहतियात बरतने के निर्देश दिए गए थे। शुक्रवार को राज्य मंत्री दत्तात्रेय भरणे ने जायजा लिया। समीक्षा बैठक में जिला कलेक्टर विमला आर, अपर आयुक्त संजय धिवरे, लोक निर्माण विभाग के कार्यपालक अभियंता जनार्दन भानु से जिला स्वास्थ्य अधिकारी डीएस सेलोकर के साथ तमाम विभागाध्यक्ष भी मौजूद थे। हालांकि अधिवेशन के संबंध में आधिकारिक घोषणा मुंबई में होना है, तथापि राज्य मंत्री भरणे ने अधिवेशन को लेकर यहां चल रहे कार्यों का जायजा लिया। विधान भवन, विधान भवन के बाहर विधायक निवास, रवि भवन, पार्किंग व्यवस्था, टेलीफोन व्यवस्था, वाहन व्यवस्था आदि सुविधाओं की समीक्षा उन्होंने की। प्रभाग 26 श्री कृष्ण नगर में शीतला माता मंदिर के पास बारिश के पानी को निकालने की पाइपलाइन विधायक गिरीश व्यास की निधि से नगर सेविका समिता चकोले, राजेंद्र चकोले की प्रमुख उपस्थिति में विख्यात मंच संचालक, कवि एवं भाजपा के नगर कार्यकारिणी के विशेष आमंत्रित सदस्य डॉक्टर महेश तिवारी के हस्ते संपन्न हुआ, जिसमें बालाजी तितरमारे, रामकृष्ण गुल्हाने, नरेश बुरडकर, आसाराम मेश्राम, सतीश धाकते, संदीप ठाकरे, सुरेश बुरडकर, प्रमोद नवघरे, संध्या बुरडकर, आदमने, प्रीति बुरडकर, तांबेकर, अभिजीत खराबे, भावराव भोयर, गजानन ढोबले, अशोक अंतुरकर, प्रशांत जुमड़े सहित अन्य नागरिकों की उपस्थिति थी। विधायक गिरीश व्यास के सहयोग हेतु सभी ने उनका आभार माना।
Nagpur महानगर पालिका के टैक्स विभाग में जोन के अधिकार कम करके साइबर टैक्स व ई गवर्नेंस के नाम सिविल कार्यालय में फाइल भेजी जा रही है। वह महीनों से पेंडिंग पड़ी है। नागरिक जोनल कार्यालय के चक्कर मार रहे हैं। लोगों के लंबित काम जल्द से जल्द पूरा हो, इस मांग को लेकर संजय गांधी निराधार अनुदान योजना समिति पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष शेख अयाज, Nagpur शहर कांग्रेस महासचिव परमेश्वर राउत ने मनपा उपायुक्त राम जोशी को निवेदन दिया। उपायुक्त ने तुरंत विभाग को इस ओर ध्यान देने का निर्देश दिया। पूर्व Nagpur के अंतिम छोर पर बसे कलमना प्रभाग चार में आने वाले नवकन्या नगर, सगनवाड़ी, धर्मनगर, विजयनगर, लोकमान्य सोसाइटी की बिजली की समस्या और सड़क की जर्जर स्थिति के बावजूद संबंधित विभाग द्वारा अनदेखी किए जाने के विरोध में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना द्वारा कंदील मोर्चा निकाला गया। मोर्चा का आयोजन उपाध्यक्ष पवन साहू द्वारा किया गया था। अध्यक्ष उमेश उत्ताखेड़े, पिंटू बिसेन, गौरवपुरी आदि मौजूद थे। इस अवसर पर राज्य महासचिव हेमंत गडकरी ने कहा कि स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष के दौर में महाराष्ट्र की उपराजधानी Nagpur में कुछ कॉलोनियों को अंधेरे में रहना पड़ रहा है। ये एक दुर्भाग्यपूर्ण तस्वीर है। अब इस क्षेत्र के लोगों द्वारा संबंधित जिम्मेदार विभागों व सत्ताधारी दल को सबक सिखाना होगा। हेमंत गडकरी ने कहा कि अगर स्थिति में और सुधार नहीं हुआ तो आंदोलन तेज होगा। विशाल बैज और प्रशांत निकम ने भी सत्ताधारी दल का विरोध व्यक्त किया। निखिल कुमसे, संतोष राहंगडाले, गोरेलाल पटले, सुरेश टेमरे, बंटी पटले, निकेश धवले, लखन साहू, ललित टांडे, मनोज पारधी ने मोर्चा के सफलतार्थ परिश्रम किया। जलाराम सत्संग मंडल के तत्वावधान में जलाराम प्रार्थना भवन लकड़गंज में नेत्र जांच शिविर का आयोजन डॉक्टर कृष्णा भोजवानी और उनके सहयोगियों के सहयोग से हुआ। नरेश वासानी ने जानकारी देते हुए कहा, इसका लाभ लोगों ने लिया। शिविर में बिपिन तन्ना, जतिन सी सूचक, मयूर ठाकर, परेश पंचमतिया, हसमुख मोदी आदि ने सेवाएं दी। निशुल्क चश्मा वितरण देवबालाबेन तन्ना के सौजन्य से किया जाएगा। निशुल्क सिलाई मशीन का वितरण वाडीलाल गंडेचा परिवार के सौजन्य से किया गया। विधायक कृष्णा खोपड़े, पार्षद चेतना टांक विशेष रूप से उपस्थित थे। शिविर की सफलता के लिए सभापति राजेश खक्कर, उपसभापति विनोद नागरेचा, दिलीप ठकराल, हरीश सूचक, प्रकाश एस सूचक, रोहित सेजपाल, भरत नागरेचा, कमलेश लाखानी, विशाल भीमजियानी, नितिन गंडेचा, भरत सादरानी, हर्षद तन्ना, नीलेश ठक्कर, अतुल राजदेव, जितेंद्र लंबाचिया ने प्रयास किए। हाल ही में पूर्व Nagpur पर दिलीप यंगलवार पूर्व सेना जवान ने ईमानदार राजनीति और अरविंद केजरीवाल से प्रभावित होकर सेवानिवृत्त अधिकारी फुलचंद किटाड़ीकर के विशेष सहयोग और आकाश सपेलकर विदर्भ संगठन मंत्री के नेतृत्व में प्रवेश किया। दिल्ली में केजरीवाल सरकार के कार्यों से प्रभावित होकर केजरीवाल सरकार द्वारा जनहित में अमल में लाई जा रही योजनाओं को देख दिलीप ने आम आदमी पार्टी में आने का निश्चय किया। वे लगातार आकाश सपेलकर का नेतृत्व व बढ़ती हुई आम आदमी पार्टी कार्यशैली से प्रभावित हुए।
Nagpur महानगर पालिका के चुनाव के संदर्भ में आम आदमी पार्टी ही दिल्ली जैसी सुविधाएं, शिक्षा और स्वास्थ्य प्रणाली प्रदान कर सकती है। मनपा पर लगातार 25 सालों से भाजपा या कांग्रेस का कब्जा रहा है। Nagpur की स्थिति सबके सामने है। अच्छे लोगों का आम आदमी पार्टी जुड़ने से महानगर पालिका के चुनाव में स्वच्छ शिक्षित राजनीति को देख सकते हैं। Nagpur में अस्पतालों की स्थिति, स्कूलों की स्थिति, सड़कों के गड्ढे, कई मूलभूत सुविधाओं का अभाव है, जिसके कारण आम जनता में सरकार और प्रशासन के प्रति असंतोष है। सपेलकर का कहना है कि मनपा चुनाव में साफ सुथरी छवि वाला और जनता की सेवा के लिए तत्पर रहने वाला व्यक्ति ही नगर सेवक बनना चाहिए। दी धरमपेठ महिला multi state cooperative society limited ने खाता धारकों के हित को ध्यान में रखते हुए नई दिशा में पहल की है। ब्याज दर कमी, पैशाची हमी, इस योजना के अंतर्गत खाता धारकों और सदस्यों के हितों की रक्षा हेतु संकल्प लिया गया है। दी धरमपेठ महिला एक मजबूत सोसाइटी है जो हमेशा जनता की सेवा में तत्पर रहती है। संस्था का मुख्य आधार महिलाएं और वरिष्ठ नागरिक है और सदस्यों की संख्या एक लाख से अधिक है। आज फिर इस सोसाइटी की गौरवशाली इतिहास में चार चांद लग गया है। हमारी संस्था का मोटो आपका परिवार आपका संगठन है और इस पर चलते हुए हम जनता का विश्वास अर्जित करते आ रहे हैं। धरमपेठ महिला multi state cooperative society limited Nagpur का 27वां वर्ष शुरू हो गया है और महावितरण के 27वें आधिकारिक बिजली बिल भुगतान केंद्र मानकापुर शाखा को दिया गया है। हाल ही में इस केंद्र का उद्घाटन हुआ। उद्घाटन समारोह में राजेश घाटोले, कार्यपालक अभियंता, सिविल लाइंस विभाग और सोसाइटी अध्यक्षा नीलिमा बावने की प्रमुख उपस्थिति में कार्यक्रम हुआ। संगठन ने 27 साल सफलतापूर्वक पूरे कर लिए हैं और शुभचिंतकों के अमूल्य सहयोग एवं आशीर्वाद से 2100 करोड़ रुपए से अधिक राशि का टर्नओवर हुआ है। रामटेक तालुका में काचुरवाही गांव राजनीतिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। हालांकि काचुरवाही गांव विकास से वंचित नजर आ रहा है। काचुरवाही में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है, लेकिन जगह की कमी के चलते अभी तक निर्माण नहीं हो पाया है। हालांकि काचुरवाही, खोड़ गांव, खंडाला, किरनापुर के छात्रों को चाय की टपरी, होटल में गर्मी, ठंड और बारिश में रुकना पड़ता है और खुली जगह में बस का इंतजार करना पड़ता है। सांसद, विधायक, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्यों और ग्राम पंचायत प्रशासन ने इस मुद्दे पर तत्काल ध्यान देने की मांग आम नागरिक कर रहे हैं और स्थानिक प्रवासियों और छात्रों ने इस समस्या के समाधान की मांग की है। कोरोना महामारी की वजह से देश के सभी स्कूल और कॉलेज बंद हुए थे। अभी सभी स्कूल कॉलेज पूर्ववत शुरू हो चुके हैं, लेकिन अभी तक बारोड़ा सराखा से देवलापार तक के बच्चे बस बंद के कारण समय पर पहुंच नहीं पा रहे हैं। देवलापार की ओर जाने वाली दो बस हैं, झिंझेरिया, सिल्हारी, ये दोनों बंद हैं बोरडा के डेढ़ सौ बच्चे हैं जो कि रामटेक में पढ़ते हैं। बस बंद के कारण स्कूल कॉलेज के पहले के एक दो क्लास मिस हो रहे हैं। पहले ही स्कूल कॉलेज बंद की वजह से बच्चों का काफी नुकसान हुआ है। ऐसे में ये नई परेशानी सामने आई है। बच्चों की तकलीफ देखकर एसएफआई के अमित हटवार ने ज्ञापन में बस शुरू करने की मांग की है। ज्ञापन देते समय अनिकेत निवारे, कपिल जैतगुले, अंकुश डडमल, प्राची गजबे, सेजल डडमल, काजल तोंडरे आदि उपस्थित थे। रामटेक पंचायत समिति के अंतर्गत जिला परिषद हाई स्कूल वंडबा प्रांगण में शाला के मुख्याध्यापक व शिक्षकों की संकल्पना व विशेष सहकार्य से निर्मित आकर्षक भारतीय संविधान प्रस्तावना स्तंभ का लोकार्पण उत्साहपूर्वक किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षा भारती अनिल पाटिल, सभापति अर्थ व शिक्षण सभापति व कार्यक्रम की उद्घाटक रश्मि बर्वे, अध्यक्ष जिला परिषद Nagpur ने सर्वप्रथम क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले व संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के छायाचित्र को माल्यार्पण कर अभिवादन किया। पश्चात आकर्षक व प्रेरणादायी व सुशोभित ऐसे भारतीय संविधान प्रस्तावना स्तंभ का विधिवत लोकार्पण जिला परिषद अध्यक्षा रश्मि बर्वे के हाथों व मान्यवरों की उपस्थिति में संपन्न हुआ। इस लोकार्पण कार्यक्रम अवसर पर मंच पर उपस्थित मुख्य अतिथि रश्मि बर्वे व भारती पाटिल सह उपस्थित क्षेत्र की जिला परिषद सदस्य शांता कुमरे, उमरेड चांपा क्षेत्र की जिला परिषद सदस्य सुनीता ठाकरे, माध्यमिक शिक्षणाधिकारी रविंद्र काटोलकर, रामटेक खंड विकास अधिकारी प्रदीप बमनोटे, रामटेक पंचायत समिति के गट शिक्षणाधिकारी संगीता तभाने, इस प्रकल्प को सहकार्य करने वाले देवलापार पुलिस निरीक्षक प्रवीण बोरकुटे, सरपंच वीणा ढोरे, प्रोफेसर सुभाष खाकसे, क्षेत्र के केंद्र प्रमुख महेंद्र पारसे, भाग्यश्री भोयर ने पुष्पगुच्छ व पौधा देकर सम्मान व स्वागत किया। शाला की नन्ही बालिकाओं ने सामूहिक गोंडी नृत्य प्रस्तुत कर सबका लक्ष्य आकर्षित किया। सेठ केसरीमल पोरवाल कॉलेज के लाइब्रेरी हॉल में शुक्रवार को प्राचार्य डॉक्टर महेंद्र बागड़े के निर्देशन तथा कामठी तालुका चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संजय माने के प्रयासों के फलस्वरूप कोविड 19 महामारी के निवारण हेतु छात्राओं एवं अभिभावकों के लिए टीकाकरण शिविर लगाया गया। इसमें उपजिला अस्पताल की चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर शबनम खानूनी के नेतृत्व में वैक्सीनेशन इंचार्ज शीतल भागवत व नर्स रंजना कवरती द्वारा छात्र छात्राओं एवं कॉलेज स्टाफ व अभिभावकों को पहली तथा दूसरी डोज दी गई। कार्यक्रम में प्राचार्य डॉक्टर महेंद्र बागड़े ने भविष्य में भी छात्राओं के स्वास्थ्य के हित में इसी प्रकार के अन्य शिविर लगाए जाने की प्रतिबद्धता दोहराई। कार्यक्रम को सफल बनाने में प्राचार्य डॉक्टर महेंद्र बागड़े के मार्गदर्शन में उप प्राचार्य प्राचार्य रेणु तिवारी, डॉक्टर विनय चौहान, राष्ट्रीय सेवा योजना अधिकारी doctor Vinod Shende, ANO NCC lieutenant Mohammad Asrar, doctor Iftikhar Hussain, doctor Nishita Ambade, doctor Ragini Chahande, doctor Kishore Dhole समेत समस्त फैकल्टी तथा स्टाफ सदस्यों ने अपना पूर्ण सहयोग दिया।
स्थानीय कामठी कैंटोनमेंट के बासठ माल रोड निवासी निकिता जितेंद्र वाही ने एमबीए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में तीसरा स्थान प्राप्त कर कांस्य पदक हासिल किया। नई दिल्ली में Indian Institute of Foreign Trade केंद्रीय वाणिज्य एवं व्यापार द्वारा पिछले शुक्रवार को आयोजित चौपनवा कॉन्वोकेशन समारोह में वाणिज्य और उद्योग केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के प्रमुख आतिथ्य में निकिता जितेंद्र वाही की उपलब्धि पर उन्हें सम्मानित किया गया। समारोह में छात्र छात्राओं को उनकी उपलब्धियों पर सम्मानित कर प्रोत्साहित करते हुए उनका हौसला बढ़ाया गया। ज्ञात हो कि कैंटोनमेंट बोर्ड के पूर्व पार्षद व कैंटोनमेंट क्षेत्र नागरिक मंडल के अध्यक्ष प्रमेंद्र वाही की भतीजी निकिता जितेंद्र वाही ने अपनी सफलता का श्रेय अपने शिक्षकों और परिवार के सदस्यों को दिया है। रस्साकशी ये खेल प्राचीन भारतीय खेल है। 2008 तक शालेय ग्रामीण स्पर्धाओं में ये खेल का समावेश था। ओलंपिक में ये खेल पहले था। कई पश्चिमात्य खेलों के कारण ओलंपिक में से इस खेल को निकाला गया। ये खेल को पाँच प्रतिशत खिलाड़ी आरक्षण की छूट थी। ये खेल स्कूली स्पर्धाओं में भी शामिल था। दसवीं बारहवीं के खिलाड़ी को 25 ग्रेस मार्क्स की छूट थी, परंतु जून 2016 से महाराष्ट्र सरकार ने एक आदेश जारी कर इस खेल को स्कूली स्पर्धा से बाहर किया। इस वजह से दसवीं बारहवीं के खिलाड़ियों को मिलने वाले 25 ग्रेस मार्क्स की छूट रद्द कर दी गई। इस वजह से खिलाड़ियों का बड़े मात्रा में नुकसान हुआ है। ये खेल को फिर से पाँच प्रतिशत आरक्षण में और 25 ग्रेस मार्क्स के नियम को अमल में लाया जाए। ये भावना सुनील केदार, खेल मंत्री को the tug of war association Nagpur, जिला Nagpur के सचिव धैर्यशील सुटे, सावनेर पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी, प्रकाश खापरे, राष्ट्रीय रस्सीखेच खिलाड़ी अमित ठाकुर, शुभम भोकरे, प्रगति चौरे, तनु रंगारी, पीयूष भोकरे, प्रज्वल सिदूरकर, क्षिति सिरिया, उन्नति पाटिल, अनुष्का भीमगड़े, सेजल कुहीटे आदि रस्साकशी खिलाड़ियों द्वारा ज्ञापन सौंपते हुए व्यक्त की गई। नीलडोह ग्राम पंचायत में पंद्रहवें वित्त आयोग निधि से ग्राम पंचायत द्वारा वार्ड नंबर चार में हाल ही में वाटर फिल्टर एटीएम का उद्घाटन किया गया। ग्राम पंचायत सदस्य श्याम फलके इनके कठिन परिश्रम के फलस्वरूप नीलडोह के नागरिकों को साफ पानी मिलेगा। उद्घाटन के दौरान ग्राम पंचायत के सरपंच वनिता गजमुले, उपसरपंच मनोज शुभेकर, सदस्य प्रदीप फलके, रेखा कुड़े, सामाजिक कार्यकर्ता विठल हुलके, रुपेश कारणकर, सीमा कुंभलकर, अजय वाल्मीकि, कांता कष्टी, मीना मेश्राम, शुभम दाभे आदि नागरिकगण उपस्थित थे। भारतीय जनता पार्टी पारशिवनी तहसील कन्हान शहर द्वारा ओबीसी जागरूकता अभियान रथ का शुभारंभ किया गया। इस मौके पर उपस्थित अतिथियों ने बताया कि फडणवीस सरकार द्वारा दिए गए ओबीसी आरक्षण को रद्द करने के लिए महाविकास आघाड़ी सरकार जिम्मेदार है। भारतीय जनता पार्टी ओबीसी आघाड़ी महाराष्ट्र प्रदेश द्वारा ओबीसी जागरूकता अभियान का शुभारंभ राम दिवटे के जनसंपर्क कार्यालय तारसा रोड गहू हिवरा चौक कन्हान से किया गया।
कार्यक्रम में भाजपा ओबीसी आघाड़ी Nagpur जिला अध्यक्ष एडवोकेट प्रकाश टेकाड़ी के हाथों व भाजपा ओबीसी मोर्चा जिला महामंत्री रामभाऊ दिवटे, पारशिवनी तहसील अध्यक्ष अतुल हजारे, शहर अध्यक्ष डॉक्टर मनोहर पाठक, ओबीसी मोर्चा शहर अध्यक्ष अमोल साकोरे की प्रमुख उपस्थिति में ओबीसी जागरूकता अभियान रथ का शुभारंभ हुआ। इस अवसर पर पार्षद राजेंद्र शेंद्रे, नगर सेविका सुषमा चोपकर, संगीता खोबरागड़े, अनिता पाटिल, वर्षा लोंढे, स्वाति पाठक, तुलेशा नानवटकर, सुषमा मस्के, जयराम मेहरकुले, सुनील लाडेकर, कामेश्वर शर्मा, संजय रंगारी, संजय चोपकर, सचिन वासनिक, रिंकेश चौरे, शैलेश शेलकी, सौरभ पोटभरे, ऋषभ बावनकर, मनोज कुरटकर, आकाश वाडनकर सहित बड़ी संख्या में कार्यकर्ता उपस्थित थे। मनपा की पिछली बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी ने शहर में गीतांजलि चौक से गांधी सागर झील रोड तक जमीन अधिग्रहण का जरूरी काम पूरा करने के निर्देश दिए थे। इस संबंध में शुक्रवार को महापौर दयाशंकर तिवारी ने संबंधित विभाग के कार्यों की समीक्षा की। शुक्रवार को मनपा मुख्यालय स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज प्रशासनिक भवन के कमिश्नर हॉल में इस संबंध में एक बैठक हुई। महापौर ने कहा कि भूमि अधिग्रहण के लिए सरकार की ओर से निधि प्राप्त हो चुकी है। यहाँ के नागरिकों को पुनर्निर्धारण दर के अनुसार भुगतान किया जाएगा। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने भूमि अधिग्रहण के संबंध में जल्द से जल्द कार्रवाई करने के निर्देश दिए। उन्होंने अब तक की गई अधिग्रहण प्रक्रिया की जानकारी दी। बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी के साथ साथ उप महापौर मनीषा धावड़े, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, उप जिलाधिकारी हेमा बढ़े आदि उपस्थित थे। गीतांजलि चौक से गांधी सागर झील रोड नागरिकों की सुविधा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे कई लोगों को राहत मिलेगी। मनपा के भू अभिलेख कार्यालय एवं नगर नियोजन विभाग को महापौर से प्राप्त सहमति पत्रों के संबंध में आवश्यक कार्रवाई के समन्वय से आवश्यक कार्रवाई की जानी चाहिए। भारतीय संविधान के अनुसार 18 प्लस आयु वर्ग के प्रत्येक नागरिकों को मतदान का अधिकार है। अतः 18 साल पूरे होने पर एक व्यक्ति को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराना जरूरी है। इसके लिए मुख्य चुनाव आयोग ने 1 नवंबर से 30 नवंबर 2021 तक मतदाता पंजीकरण के लिए विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम की घोषणा की है। राज्य के मुख्य चुनाव आयोग द्वारा जारी किए गए आदेशानुसार 1 जनवरी 2022 तक 18 वर्ष की आयु पूर्ण करने वाले Nagpur शहर के सभी नए मतदाताओं को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराने के लिए पहल करने की अपील मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने की है। आगामी Nagpur महानगर पालिका चुनाव के मद्देनजर नए मतदाताओं के पास मतदाता सूची में अपना नाम जोड़ने का मौका है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए नए मतदाता national voter service portal, voter portal beta या वोटर हेल्पलाइन मोबाइल ऐप पर जाएं। ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के जरिए भी संबंधित मतदाता पंजीकरण कार्यालय में प्रक्रियाएं पूरी की जा सकती हैं। साथ ही जिन मतदाताओं ने अपना नाम या पता पहले ही दर्ज करा लिया है, वे किसी भी संशोधन के लिए आवेदन भर सकते हैं।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।